संसार में तो बहुत सारे डेड़ सारे प्रशना आते हैं, दिन में कितने प्रशना आते हैं, और कई सॉल होते हैं, तो हम समझते कि अच्छी तरह से सॉल हो भी गए, लेकिन बाहर से तो उसका निकाल हो जाता है, खतम हो जाता है, लेकिन अंदर भीतर में तो बहावा थल चल रहती है, मन में समाधान नहीं रहता है, ऐसा मुरे ही साथ क्यों यह प्रशना हमेशा रहता ही है, यह तो इसमें मेरी क्या गलती, मेरा क्या कसूर, हमेशा हमारी बुद्धी इस रोजिंदे विभार में न्याए ही डूंती है, यह में न्याए नहीं हो रहा है, अन्याए हो रहा है, मेरे सेसा अन्याए क्यों हो रहा है, मेरे क्या कसूर है, यह न्याए और अन्याए जीवन में, अगर हम प्राप्त करना चाहेंगे, न्याए आपको कभी मिला ऐसा लगाए, लगेगा ही नहीं, आपको हमेशा एसा ही लगता रहेगा कि मेरे साथ अन्याए ही हो रहा है, गेरər सबंदों में भे ऐसा ही लगता है, पती-पत्नी के बीच के सबंदों में, मापप और बच्झों के बीच के सबंदों में, यह सास और बहु के सबंद में, हमेशा बहु को ऐसा है लगता है कि मेरे साथ सब अन्याई कर रहे हैं, सास को लगता है कि बहु बेटे मिलकर मेरे साथ अन्याई कर रहे हैं, बच्छों को ऐसा लगता है कि हमारे माता पिता हमारे साथ अन्याई कर रहे हैं, माता पिता को लगत बच्चे हमारे साथ, बहु हमारे साथ अन्याए कर रही है, किसी को ऐसा नहीं लग रहा है, कि मेरे साथ न्याए हो रहा है, ऐसे कितने लोग हैं, जिनको लगता है, कि मेरे जीवन में सब जो भी कुछ हुआ है, जो हो रहा है, जो हो चुका है, सो न्याए ही है, अन्याए है ही तो एइसा किसको लगता है, कितने को लगता है। शायद अच्छा हुआ हमारे जीवन में खुश-कुशाली हो गई, तो हम खुश हो जाते हैं, लेकिन ऐसा तो सोचते ने हैं, कि जो भी हुआ हो न्याए ही है। न्याए नहीं है। कुछ बुरा हुआ, हमारे महर्जी से खिलाफ हो गया, दुख हुआ, ऐसा हुआ, तो बेशक हमें ऐसा ही लगता है कि यह जो कुछ हो रहा है हमारे साथ यह सब अन्याई ही है, और हमेशा अन्याई के सामने संगर्ष चलते ही रहता है, उसको जीतने के लिए हम मन से तो युद करते ही रहते हैं, लेकिन कभी उसका न्याई नहीं होता है, मरते दम तक हमें अभी ऐसा लगने वाला नहीं है होगा, कि हमें जो किछ हमारे जियों में हुआ सो न्याई ही हुआ, उसकी वज़या है कि हम हमारे बारे में खुद के बारे में ऐसा ही सोचते हैं, कि हम जो कुछ करते हैं वो सब सच्चा ही करते हैं, मैं तो हमेशा औरों के साथ न्याय का ही बरताव करता हूँ या करती हूँ, हाँ, लोग मेरे साथ अन्याय ही करते हैं, मैं तो किसी के साथ अन्याय नहीं करते हूँ, न्याय ही करते हैं, अपने बारे में तो हमेशा अच्छा अच्छा ही मानते हैं, सच्छा मानते हैं, न्याय युक्त ही मानते हैं और इसके वज़त से हमें बहुत भुगतना पड़ता है अन्याय हुआ मेरे से इतना हमारे दिमाग में गुशते ही हमें बहुत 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 भुगतना पड़ता है झाल